तो चलिए आज बात करते हैं refraction एट spherical surfaces के बारे में। आप सबसे पहले यहां ध्यान से देखें, ये जो आपको इंग्लिश के अक्षर यू जैसी एक चीज नजर आ रही है, यही बेसिकली हमारा क्या है, spherical surface है। इसको spherical surface इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहां अगर आप ध्यान से देखें तो आपको एक सफियर जैसा कर्व नजर आएगा, इसीलिए इसका नाम है spherical surface. यानी कि ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है, बिल्कुल फ्लैट नहीं है, इसके अंदर थोड़ा सा कर्व है, इसीलिए इसको क्या बोलेंगे, spherical surface. तो आप ऐसा अज्यूम करके चलिए कि ये जो आपको एक यू शेप का spherical surface नजर आ रहा है, इसके अंदर सारा डेंसर मीडियम है और मान लीजिए उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू। इसको हमने मीडियम टू बोला है, क्यों? क्योंकि इस spherical surface के बाहर जो मीडियम है उसको मैं बोलूंगा मीडियम नंबर वन, और उसको मैं मान रहा हूं कि एक वो रेयरर मीडियम है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है। आप ऐसा सपोज करके चल सकते हैं कि ये जो यू बना हुआ है ये कांच से बना हुआ है, ग्लास से बना हुआ है और बाहर सारी एयर है, तो नेचुरली बाहर आपका रेयरर मीडियम है और अंदर जो कि ग्लास है तो वो कैसा मीडियम हुआ, डेंसर मीडियम हुआ। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो आप ये मान लीजिए कि ये जो यू शेप्ड ऑब्जेक्ट है जिसको आप कह रहे हैं spherical surface, ये कांच का बना हुआ एक सरफेस है, इसके अंदर हर जगह कांच है, हर जगह, हर जगह पर कांच है। हालांकि ये जो आपको मैथमेटिक्स लिखा हुआ दिख रहा है, ये मैथमेटिक्स जो है वो कांच के अंदर ही आप मान करके चलिए। जस्ट आपकी क्लैरिफिकेशन के लिए मेरे पास जगह नहीं थी तो मैंने इसको जो है मैथमेटिक्स को यहां लिख दिया। अदरवाइज इस यू शेप्ड बॉडी के अंदर जितनी भी चीजें आपको नजर आ रही हैं, आप ये मान के चलिए कि वो सब ग्लास के अंदर हैं और इसके चारों तरफ कौन है, एयर है। अब refraction हम करवाएंगे। refraction का मतलब है कि लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी तो उसका refraction होगा, तो वो चीज अब हम देखेंगे। और यहां आप अगर ध्यान से देखें, मैंने ये जो बहुत लंबी सी लाइन मार्क की है, इस लंबी सी लाइन को बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। और जो ये आपका spherical surface है, इसका जो ये कर्व्ड पार्ट है, इसका जो मिडल पॉइंट है उसको बोलते हैं पोल। और अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इस कर्व्ड पार्ट के हिसाब से अगर मैं एक स्फीयर ड्रॉ करने की कोशिश करूं तो उसका सेंटर किस तरफ आएगा, तो आप समझेंगे कि वो सेंटर आएगा कहां, थोड़ा सा राइट हैंड की तरफ। और इसीलिए उस पॉइंट को मैंने वहां पर मार्क करके उसके ऊपर लिखा है कैपिटल सी, और कैपिटल सी को बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। जैसे आपको थोड़ा सा मिरर की जो टर्मिनोलॉजी है वो याद आ रही होगी कि मिरर में सेंटर ऑफ कर्वेचर भी होता था और पोल भी होता था, कुछ वैसी ही फीलिंग आप यहां ले सकते हैं बिल्कुल। तो इसके बाद आप ध्यान से देखिएगा कि इस लाइन को हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, ये है आपके स्फेरिकल सरफेस का पोल और ये है आपके स्फेरिकल सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो पोल से लेकर के सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच की जो ये दूरी है, जिसको मैंने कैपिटल आर से नीचे रिप्रेजेंट किया है, इसको बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। आप समझ गए होंगे। इसके बाद आप ये देखिए, और जो चीजें आपको इस डायग्राम के अंदर नजर आ रही हैं उनके ऊपर अब हम धीरे-धीरे बात करेंगे। तो सबसे पहले आप ये देखिएगा, मैंने क्या किया, इस स्फेरिकल सरफेस को आप अगर ध्यान से देखें, अगर आप मान लीजिए रेयरर मीडियम में खड़े हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि ये बाहर की तरफ उभरा हुआ है, बाहर की तरफ बल्ज्ड आउट है। और जो चीज बाहर की तरफ बल्ज्ड आउट होती है उसको हम बोलते हैं कॉन्वेक्स। इसीलिए इस स्फेरिकल सरफेस का नाम आप क्या दे सकते हैं, कन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस। और अगर इसमें मान लीजिए कुछ इस तरीके से, ध्यान से देखिएगा कि कुछ इस तरीके से अगर कर्व होता तो हमें लगता कि ये अंदर की तरफ धंसा हुआ है, उस वक्त हम इसको बोलते कॉनकेव स्फेरिकल सरफेस। वो भी खैर हमने पढ़ना है, लेकिन यहां पर हम बात कर रहे हैं किसकी, कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस की। और हमने क्या किया, ये जो प्रिंसिपल एक्सिस हमने खींची है, इस प्रिंसिपल एक्सिस पर कहीं यहां एक पॉइंट लिया और इस पॉइंट को मैं बोल रहा हूं ओ। ओ का मतलब है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का मतलब है जैसे आप मिरर और लेंस के सामने ऑब्जेक्ट रखते थे, ये उसी तरह का ऑब्जेक्ट है। बस यहां पर हम क्या करते हैं, जो ऑब्जेक्ट है हमारा वो पॉइंट ऑब्जेक्ट होता है, यानी कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो बेहद पॉइंट जैसा होगा, छोटा सा होगा। आपने ध्यान से देखा हो, पढ़ा हो, अगर याद आप करें तो जो मिरर और लेंसेज हम पढ़ते थे वहां हम प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर एक लंबी सी लाइन खींच के और उसको ऑब्जेक्ट का नाम देते थे। वहां पर मतलब कि हाइट हम लेते थे कुछ ना कुछ हमारे ऑब्जेक्ट की। लेकिन यहां पर आपने क्या करना है, स्फेरिकल सरफेसेस के केस में जो ऑब्जेक्ट है उसे आप पॉइंट ऑब्जेक्ट मान करके चलेंगे। तो देखिएगा, जैसे हम मिरर में और लेंसेज में रे डायग्राम बनाते थे तो वैसे ही रे डायग्राम हम यहां भी ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले आप ध्यान से देखिएगा कि ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है ओ, यहां से बहुत सारी रेज निकलेंगी, इस तरफ भी, इस तरफ भी, नीचे भी, ऊपर भी, इस तरफ भी, हर तरफ रेज निकलेंगी। आप ध्यान दीजिए उस रे पर जिस रे के बारे में मैं अभी बात करने जा रहा हूं। देखिए, ये जो ऑब्जेक्ट से एक रे निकली है, मान लीजिए ये बिल्कुल प्रिंसिपल एक्सिस के सहारे सहारे उसके ऊपर उसके पैरेलल चलती जा रही है और पोल पर गिरेगी। तो क्योंकि आप जानते हैं कि ये वाली रे गिर रही है पोल पर परपेंडिकुलरली, इसीलिए इसका refraction नहीं होगा। और ये बिल्कुल यूँ की यूँ, आप ये देखिए ये एरो मैंने यहाँ लगाया है, बिल्कुल यूँ की यूँ अनडेविएटेड गुजर जाएगी और आगे की तरफ चलती रहेगी। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये तो है जी फर्स्ट रे। सेकंड रे हम क्या करते हैं, सेकंड रे इसी ऑब्जेक्ट से थोड़ा सा इस पोल के ऊपर जो ये कर्वेचर है यहाँ पर कहीं गिरवा देते हैं। तो आप ये देखिएगा कि ओ से ये रे निकली निकली निकली, ये एरो आपको नजर आ रहा होगा, ये निकली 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 और यहाँ पर ये रे इंसिडेंट हो गई। तो अगर मैं इस पॉइंट को पॉइंट ए बोलूं तो आप इस पॉइंट ए को इस रे के लिए क्या मान सकते हैं, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस मान सकते हैं। तो आप एक चीज ध्यान से देखिएगा, जैसे ही हमारी रे पॉइंट ए पर गिरती है तो जब वो ए के बाद आगे चलना चाहेगी तो अब मीडियम चेंज हो जाएगा। यानी कि पहले तो वो चल रही थी कहां, एयर में, लेकिन अंदर तो उसको कहां चलना है, अब हमने मान लिया ये ग्लास है तो इसको कांच में चलना है। तो क्योंकि मीडियम चेंज हो गया तो पॉइंट ए पर क्या होगा, refraction. यहां क्यों नहीं हुआ था refraction पॉइंट पी पर, क्योंकि रे बिल्कुल परपेंडिकुलरली गिरी थी, लेकिन यहां पर परपेंडिकुलरली नहीं गिरी है, थोड़ा सा ओब्लिकली गिरी है, इसीलिए ए पर क्या होगा, refraction होगा। तो आप देखिए ये जो डॉटेड लाइन है ये तो आपको इंडिकेट करती है कि रे को इसी रास्ते पर चलना चाहिए था, यानी कि ये हमारी रे का ओरिजिनल रास्ता है। अगर refraction ना होता तो आपकी रे को इसी डायरेक्शन में चलते रहना था, लेकिन अब तो refraction होगा, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाना है। तो आप देखिएगा हमने क्या किया, पॉइंट ए को यहाँ डॉटेड लाइन के थ्रू सी से मिला दिया। आप समझ गए होंगे, पॉइंट ए पर मैंने बेसिकली इस डॉटेड लाइन की हेल्प से, आप इसको सी ए लाइन भी बोल सकते हैं, मैंने क्या ड्रॉ किया है, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। इस चीज को आप समझ गए होंगे। तो आप ये देखिएगा कि इसी सी ए लाइन को जब मैं आगे बढ़ाऊँगा तो इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ ये जो एंगल बना दिया, इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, यानी कि आई। और आप ये भी जानते हैं कि रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाते वक्त जो लाइट की रे है वो अपना ओरिजिनल रास्ता छोड़ करके थोड़ा सा नॉर्मल की तरफ मुड़ जाती है। तो ये आप देखिएगा, इस रास्ते को छोड़ करके हमारी रे इस रास्ते पर चल पड़ी और चलते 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 ए यहाँ पॉइंट आई पर वो इस रे के साथ आपको मिलती हुई नजर आ रही है। ये रे कौन सी है? ये तो है हमारे ऑब्जेक्ट से निकली हुई फर्स्ट रे, और ये वाली रे कौन सी है? ये है हमारे ऑब्जेक्ट से निकली हुई वो सेकंड रे जिसका पॉइंट ए पर refraction हुआ था। और आप ये देखिए, ऑब्जेक्ट से निकली हुई फर्स्ट रे और ऑब्जेक्ट से निकली हुई सेकंड रे आफ्टर refraction इस पॉइंट पर मिल जाती हैं, और जहां पर रेज मिलती हैं वहीं पर क्या बनती है? इमेज। इसीलिए मैंने इस पॉइंट को बोला है आई। आई का मतलब है इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट। तो ये ओ आपका ऑब्जेक्ट था और ये आई क्या है? आपके ऑब्जेक्ट की इमेज। उसके बाद आप अगर ध्यान से देखें, आपकी रिफ्रैक्टेड रे नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाती है उसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ refraction, जिसको मैंने किससे रिप्रेजेंट कर दिया? स्मॉल are से। ये बात आपको समझ में आ गई। तो आई है एंगल ऑफ इंसिडेंस और आर है एंगल ऑफ refraction. ये भी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब हमने क्या करना है, तीन और एंगल हमारे पास हैं, अल्फा, बीटा, गामा। देखिए, दो रेज जो आपके ऑब्जेक्ट से निकली हैं, तो आप ये मान लीजिए कि इन दोनों रेज के बीच में जो एंगल है उसको हमने बोल दिया अल्फा, यानी कि आप ये भी बोल सकते हैं कि ऑब्जेक्ट पर बनने वाला ये एंगल है अल्फा। बीटा का जहां तक सवाल है, आप बोल सकते हैं कि जो दोनों रेज आपस में कन्वर्ज होकर के यहां मिल रही हैं पॉइंट आई पर, तो ये एंगल बीटा है, यानी कि इमेज पर बनने वाले एंगल को आप बोल सकते हैं बीटा। और ये जो आपका नॉर्मल है, इस नॉर्मल ने पीसी लाइन के साथ ये जो एंगल बनाया सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, हमने इसको मान लिया एंगल गामा। और आप देखिएगा पॉइंट ए जो कि आपका इस रे के लिए पॉइंट ऑफ इंसिडेंस था, वहां से मैंने एक नॉर्मल ड्रॉ कर लिया हमारी प्रिंसिपल एक्सिस पर, और एम जो है उस परपेंडिकुलर का फुट है। आपको बात समझ में आ गई, यानी कि A M is perpendicular on principal axis. तो आप एक चीज और ध्यान से देखिएगा, पोल से हम सारी की सारी जो चीजें हैं उनकी मेजरमेंट की शुरुआत करेंगे। तो पोल से ऑब्जेक्ट तक की दूरी होती है ऑब्जेक्ट डिस, सॉरी, पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक का जो डिस्टेंस होता है उसको हम बोलते हैं, अ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और उसको हम डिनोट करते हैं यू से। सिमिलरली पोल से लेकर के और इमेज तक की जो दूरी होती है उसको हम बोलते हैं इमेज डिस्टेंस, जिसको हम डिनोट करते हैं किससे? वी से। और आप ये देखिएगा कि पोल से लेकर के सेंटर ऑफ कर्वेचर तक की दूरी को हम क्या बोलेंगे? Radius of curvature. तो यू क्या है, वी क्या है, आर क्या है, ये पी एम सी क्या है, आई क्या है, आर क्या है, बीटा क्या है, गामा क्या है, आई क्या है, अल्फा क्या है, ये सब चीजें आपको बड़े आराम से अब समझ में आ गई होंगी। एक बार फिर से आप देख लीजिए।
कि ये एक spherical surface था और ये क्योंकि बाहर की तरफ उभरा हुआ है इसलिए हम इसको बोलेंगे कॉन्वेक्स spherical surface. ऑब्जेक्ट से हमने दो रेज निकाल दी, दोनों रेज में से इस रे का तो refraction हुआ नहीं, लेकिन उस रे का refraction हो गया और refraction के बाद दोनों रेज यहां आप देखिएगा डेंसर मीडियम के अंदर पॉइंट आई पर मिल गई हैं, यहां पर इमेज बन गई है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये पोल है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो आप ये देखिए सारी चीजें हमने इसके अंदर जो है इंक्लूड कर ली हैं। अब हम थोड़ा सा मैथमेटिक्स की तरफ आते हैं। अच्छा, हम करने क्या जा रहे हैं, आप ये देखिएगा कि ये जो दो हमारे पास मीडियम हैं, दोनों के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग-अलग हैं। तो हम क्या चाहते हैं कि दोनों जो मीडियम हैं उनके refractive indices, object distance, image distance और ये जो आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर है, इनके बीच में मुझे एक मैथमेटिकल रिलेशन मिल जाए। बस वही हमारा इस टॉपिक को पढ़ने का एम है। तो आप ध्यान से देखिएगा, हमें पता है कि जो ट्रायंगल का एक्सटर्नल एंगल होता है वो दो इंटरनल एंगल्स के सम के बराबर होता है। तो इस लिहाज से आप अगर ध्यान से देखें, ये जो ट्रायंगल है ए सी आई, इस ट्रायंगल में जो आपका गामा है वो, ये आप एक चीज और ध्यान से देखिएगा, आर को मैं कुछ इस तरीके से डिनोट करूंगा और गामा को मैं कुछ इस तरीके से डिनोट करूंगा। हो सकता है आपको यहां देख करके आर लगे, नहीं, आर मैं ऐसे डिनोट कर रहा हूं और गामा इस तरीके से डिनोट हो रहा है। तो गामा जो है, आप ये ध्यान से देखिएगा कि इस ट्रायंगल के जो ये दो इंटरनल एंगल्स हैं इनके लिए एक्सटर्नल एंगल का काम करेगा। तो इसलिए गामा किसके बराबर होगा, आर प्लस बीटा। तो यहां पर मैं लिखा कि gamma is equal to R plus beta, यहां से आपने आर की वैल्यू जो है वो निकाल ली। सिमिलरली अगर आप ध्यान दें थोड़ा सा तो देखिए जो आपकी ट्रायंगल है ए सी और ओ, तो इस ट्रायंगल के लिए आई एंगल एक एक्सटर्नल एंगल है और गामा और अल्फा इसके लिए कैसे हैं, इंटरनल एंगल है। इसीलिए आई किसके बराबर होगा, अल्फा प्लस गामा। तो आई जो है आपका वो किसके बराबर हो गया, अल्फा प्लस गामा। तो मेरे पास इस पॉइंट ए पर बनने वाले एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू भी आ गई और इसी पॉइंट पर जो एंगल ऑफ refraction है आर, उसकी भी वैल्यू आ गई। यानी कि आई को और आर को हमने अल्फा बीटा गामा की टर्म्स में निकाल लिया। हर बार हमें ऐसा ही करना होता है। अब उसके बाद आप पॉइंट ए पर स्नेल्स लॉ लगा दीजिए। स्नेल्स लॉ आपने पढ़ा है क्या, बाहर वाला जो मीडियम है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मल्टीप्लाई कर दीजिए साइन आई से, और अंदर वाले मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मल्टीप्लाई कर दीजिए साइन आर से, और उन दोनों को आप बराबर पुट कर दीजिए। तो यहां पर आप देखिए mu one into sine i किसके बराबर होगा, mu two into sine r. ये बात ठीक है। जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है उसका आपने साइन ले लिया और उसको मल्टीप्लाई कर दिया जिस मीडियम में ये एंगल बन रहा है उसी मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, जो कि कितना है म्यू वन। सिमिलरली जो ये आर है इसका आप साइन लें, लेकिन इस साइन आर को आपको मल्टीप्लाई करना है उस मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से जिस मीडियम में ये एंगल बन रहा है। अब ये एंगल आप देखिए डेंसर मीडियम में बन रहा है, इसीलिए साइन आर को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको म्यू टू के साथ। तो वो चीज दोनों बराबर होती हैं। तो जब आप इसको यहां लिखेंगे तो मान लीजिए कि आई और आर बहुत ही स्मॉल हैं, और अगर ऐसा होता है तो आप जानते हैं कि साइन आई अप्रोक्सीमेटली आई के बराबर हो जाएगा और साइन आर अप्रोक्सीमेटली आर के बराबर हो जाएगा। आप जानते हैं कि अगर वेरी, सॉरी, अगर एंगल वेरी स्मॉल हो तो साइन थीटा अप्रोक्सीमेटली थीटा के ही बराबर होता है, इसीलिए साइन आई को मैंने आई लिख दिया और साइन आर को मैंने आर लिख दिया। उसके बाद यहां जो ये म्यू वन इंटू आई है वो किसके बराबर आ गया, म्यू टू इंटू आर के बराबर। अब आई और आर की वैल्यू यहां से जो आपने अल्फा बीटा गामा की टर्म्स में निकाली थी वो वैल्यूज यहां पुट कर दीजिए। तो ये देखिए अगली लाइन में हमने कुछ ऐसा ही किया है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। उसके बाद जो आपने टेंथ क्लास में एक फॉर्मूला पढ़ा था theta is equal to L upon R, यानी कि एल का मतलब है यहां आर्क की लेंथ और आर का मतलब था रेडियस। एक सर्कल के केस में आपने फॉर्मूला पढ़ा था, तो उस फॉर्मूले को हम यहां थोड़ा सा अप्लाई करेंगे। तो देखिए किस तरह से हम उसको अप्लाई करेंगे। यहां तक आपको बात समझ में आ चुकी थी कि हमने जो है आई और आर की वैल्यू यहां रख दी थी। उसके बाद देखिए अल्फा को हम A M by M O लिखेंगे। कैसे लिखेंगे आप उस चीज को ध्यान से सुनिएगा। देखो अल्फा पे अगर आप गौर करें तो अल्फा ये एंगल है, तो देखो ये लाइन चलते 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 ए पर खत्म हो रही है और ये लाइन चलते चलते मान लीजिए कहां खत्म हो रही है, एम पर। तो आपके लिए ए से लेकर के एम तक की जो लाइन है वो काम करेगी आर्क की लेंथ का, यानी कि स्मॉल एल का, और ओ से लेकर के एम तक की जो दूरी है वो काम करेगी रेडियस का। तो एल बाय आर, तो एल आपकी हो गई ए एम, तो यहां पर लिखा ए एम, और रेडियस का काम करेगा एम ओ, तो यहां पर लिखा एम ओ। तो वो जो आपने फॉर्मूला पढ़ा था कि theta is equal to L upon R, मैंने इसी फॉर्म में अल्फा की वैल्यू यहां पुट कर दी है। ठीक है, अब कई बच्चे पूछेंगे जी A M by A O भी कर सकते थे। ए ओ हम इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ओ एम हमने इसलिए ली है क्योंकि ये ओ एम आगे आप देखिएगा हमारे काफी काम आएगी। ठीक है, आगे मैं क्या करूंगा, वो आपको पता लग जाएगा और तभी आपको समझ में आएगा कि ओ एम हमने क्यों ली थी और ओ ए हमने क्यों नहीं ली। सिमिलरली अगर आप गामा की बात करें तो गामा देखो इन दोनों लाइनों के बीच बनने वाला एंगल है, तो उसको मैं लिखूंगा A M by M C, तो A M by M C. Similarly यहां पर भी गामा की वही वैल्यू, तो बीटा का जहां तक सवाल है देखिए बीटा, तो बीटा जो है वो इन दो लाइनों के बीच बनने वाला एंगल है जिसको हम लिखेंगे A M by M I. तो इतना सब कुछ जब आप करेंगे तो आप एक बार ध्यान से देखिएगा कि A M, A M, A M, A M ये कॉमन आ रहा है तो ऊपर से ये हो जाएगा कैंसिल, इसीलिए आप ये देखिए यहां पर आपको ए एम अगले स्टेप में नजर नहीं आएगा। और एक और चीज है यहां देखिए आप ध्यान से कि जो हमारा पॉइंट पी है और जो हमारा पॉइंट एम है वो बेहद क्लोज लाई करते हैं, बल्कि डायग्राम में तो आपको भले ही दोनों थोड़ा सा गैप पे नजर आ रहे हों, रियल सिचुएशंस में क्या होता है आपका जो पॉइंट पी है और जो पॉइंट एम है वो काफी नजदीक नजदीक होते हैं, इसीलिए जहां जहां आपको एम नजर आ रहा है वहां वहां हम पी लिख देंगे। मैंने यहां लिखा भी है कि as P and M are very close so M can be replaced by P. क्यों क्यों ऐसा करेंगे हम? क्योंकि आपको पता है कि हर डिस्टेंस के मेजरमेंट की शुरुआत पोल से होती है, तो इसीलिए क्योंकि दोनों बड़े क्लोज हैं तो हम ये मान लेंगे कि जैसे दोनों एक दूसरे के ऊपर ही लाई करते हैं, और इसीलिए हम एम की जगह क्या लिख देंगे, पी, क्योंकि पी से ही सॉरी पी से ही जो सारी चीजें हैं उनकी मेजरमेंट की शुरुआत होती है। तो आप यहां देखिएगा ध्यान से, जहां एमओ था वहां पीओ लिख दिया, जहां एमसी था वहां पीसी लिख दिया, एंड सो ऑन, यानी कि जहां जहां आपको एम नजर आ रहा था वहां वहां आप क्या लिख देंगे, पी लिख देंगे। उसके बाद इतना जब आप कर चुके हैं तो अब ध्यान से देखिएगा वन बाय पी ओ। अब पी ओ देखो कहां है इस डायग्राम में, पी से लेकर के ओ, आपको पता है पोल से लेकर के और ऑब्जेक्ट तक का जो डिस्टेंस है उसको मैं यू लिख सकता हूं, इसीलिए मैंने यहां पर एमओ को किससे रिप्लेस किया था, पीओ से, ताकि मैं पीओ को एग्जैक्टली क्या पुट कर सकूं, you put कर सकूं। आप यहां देख भी सकते हैं वन बाय पीओ की जगह मैंने यहां पर वन बाय माइनस का जो यू है वो लिखा है, यानी कि पीओ आपका जो है वो यू के बराबर आएगा। लेकिन आप समझ सकते हैं एमओ तो यू के बराबर नहीं आ सकता था ना, इसीलिए मैंने एम को किससे रिप्लेस किया, पी से रिप्लेस किया। और अब मैं आपको साथ-साथ ये बात भी बता दूं कि मैंने यही लाइन क्यों ली थी अल्फा को A M by M O लिखने में, क्योंकि एम ओ को तो फिर भी मैं अप्रोक्सीमेटली पी ओ के बराबर लिख सकता हूं क्योंकि यहां से मुझे यू मिलेगा, लेकिन ये जो लाइन है ए से लेकर के ओ तक, ये मुझे यू नहीं दे सकती थी, इसीलिए मैंने इसको नहीं लिखा था रेडियस के तौर पर, इसको लिखा था। यानी कि जैसे आप ए से लेकर के एम को आर्क लेंथ एल बोल रहे थे, तो एम से लेकर के ओ तक आप रेडियस की तरह मान लेंगे और एल बाय आर का फॉर्मूला जैसे हम थीटा के लिए लिखते थे तो A M by M O को हम अल्फा के बराबर पुट कर देंगे। तो इसीलिए मैंने इसके ऊपर ज्यादा ध्यान दिया था, इसको मैंने कंसिडर नहीं किया था। तो अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि आपका जो पी ओ है उसकी वैल्यू क्या रख दी मैंने, माइनस यू। अच्छा माइनस क्यों? क्योंकि देखो ऑब्जेक्ट से जो रेज निकल रही हैं आपको समझ में आ रही होगी, वो जा रही हैं राइट साइड की तरफ, लेकिन आपको P से लेकर के O कहां चलना पड़ेगा, लेफ्ट की तरफ चलेगा, ठीक है। तो अगर आप ऑब्जेक्ट से निकलने वाली रेज की उल्टी तरफ चल रही हैं तो आपको नेगेटिव साइन जो है साइन कन्वेंशन के अंदर कंसिडर करना पड़ता है। तो इसीलिए भले ही P से लेकर के O डिस्टेंस तो U है, लेकिन क्योंकि आप इस निकलने वाली रे के अपोजिट चल रहे हैं इसलिए आप यहां क्या लिखेंगे, माइनस का यू लिखेंगे। ये वही साइन कन्वेंशन है जो आपने, अ, मिरर्स के केस में पढ़ी थी, या कह लीजिए लेंसेज के केस में भी कुछ कुछ ऐसा ही था। आप बोलते थे कि प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर चीजें पॉजिटिव होती हैं, नीचे नेगेटिव होती हैं, सब तकरीबन तकरीबन वही साइन कन्वेंशंस यूज हो रही हैं। तो अब देखिएगा वन अपॉन पीसी, पीसी का क्या है, पी से लेकर के सी तक आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर है। अब देखो पी से सी आपको कहां चलना पड़ेगा, राइट साइड में चलना पड़ेगा, और आपकी रे भी राइट साइड में चल रही है, तो इसलिए आर आपका कैसा आएगा, पॉजिटिव। तो वन बाय पी सी की जगह वन बाय आर आ गया। ये आपका म्यू टू है, यहाँ म्यू टू की जगह म्यू टू आएगा, और यहाँ आप देखिएगा एम सी की जगह क्या आएगा, पी सी, तो पी सी को फिर से आर लिख दीजिए। और पी आई के बारे में क्या ख्याल है, पी से लेकर के आई, तो आपको चलना राइट साइड में पड़ेगा तो पॉजिटिव आएगा ये, लेकिन है ये वी के बराबर। तो एक मिनट आप यहां अगर ध्यान से देखें थोड़ा सा, अ, ये जो है P से लेकर के I तक, हाँ सॉरी, अ, मैं वैसे ही कंफ्यूज हो गया था। आप देखिए ये था हमारा one upon P C minus one upon P I, तो ये माइनस तो ये वाला ही है ना, जो आपका P से लेकर के I है, P से लेकर के I, वो तो आपका प्लस वी आएगा ना। तो यहां पर तो आप देखो ये प्लस वी ही है, क्योंकि अगर आप इसको प्लस लिखोगे भी सही तो भी वो इस माइनस की वजह से क्या होगा, माइनस ही हो जाएगा। तो आप ऐसा सोच सकते हैं कि ये जो आपका, अ, वन अपॉन पी आई है, तो P से लेकर के जो I तक की वैल्यू है वो आपकी रहेगी प्लस वी के बराबर, तो ये बेसिकली आपका प्लस वी ही है। ये वाला माइनस तो यहां से जो आपका माइनस है वो है। हाँ, अगर ऐसा होता कि v अगर आपका नेगेटिव होता तो वो दोनों फिर क्या हो जाते, इसका नेगेटिव और इसका नेगेटिव, ये फिर प्लस हो जाते, ठीक है। लेकिन ये क्योंकि यहां पर आपका v आएगा पॉजिटिव, क्यों? क्योंकि आपकी रे भी कहां चल रही है, देखिए राइट साइड में, और आपको भी P से I कहां चलना पड़ रहा है, राइट साइड में, इसलिए v पॉजिटिव आएगी। लेकिन वो पॉजिटिव यहां पर है क्यों नहीं, क्योंकि यहां पर ए ये वाला माइनस एग्जैक्टली यहां अपीयर हो रहा है। तो आप देखिएगा इस पूरी की पूरी जो हमारे पास इक्वेशन थी उसमें हमने वैल्यूज पुट कर दी, और वैल्यूज पुट करने के बाद म्यू वन को इन दोनों से मल्टीप्लाई कर दीजिए, म्यू टू को इन दोनों से मल्टीप्लाई कर दीजिए, और फिर आप क्या कीजिए, यू वी को रख लीजिए एक साइड और आर आर को रख लीजिए एक साइड, और ये आपको एक रिलेशन जो है वो नजर आ जाएगा। तो यही वो रिक्वायर्ड रिलेशन है जो कि हमें डिराइव करना था। तो आप ये देखिएगा, म्यू वन म्यू टू आपके दोनों मीडिया के क्या हैं, रिफ्रैक्टिव इंडिसेस हैं, यू और वी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस हैं, और ये आर क्या है आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर है इस स्फेरिकल सरफेस के लिए। तो इन पांचों के बीच में, पांच का मतलब यू, वी और आर, तीन चीजें तो ये हो गई, तीन, और दो कौन सी हो गई, mu one and mu two. इन पांचों के बीच में ये रिलेशन आपको मिल गया। कोई भी चार चीजें अगर इनमें से नोन हो तो पांचवी जो अननोन चीज है आप समझ सकते हैं, हम उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये जो आपका रिलेशन है, इसी रिलेशन के लिए हमने इतना सब मैथमेटिक्स किया था। अब आप देखिएगा आपकी बुक में क्या है, इसके बहुत सारे केसेस जो हैं आपको दे रखे होंगे। कभी ऑब्जेक्ट को रख देंगे रेयरर मीडियम में, जैसे कि यहां रखा हुआ है, कई बार रख देंगे डेंसर मीडियम में, ठीक है। और ये अभी तो आपका कैसा सरफेस है, कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस है, कई बार ये कैसा हो सकता है, कॉन्केव हो सकता है। इमेज कई बार रियल बन सकती है, इमेज कई बार वर्चुअल बन सकती है। जैसे कि ये दोनों रेज यहाँ रियलिटी में मीट कर रही हैं तो इमेज कैसी बनी है, रियल। और अगर रियलिटी में मीट ना कर रही हो, पीछे बढ़ा करके मिलानी पड़े जैसा कि आपको पता है, तो इमेज कैसी बनेगी, वर्चुअल। तो ये बहुत सारे केसेस आपकी बुक में दे रखे हैं। एक केस ये मैंने आपको करवा दिया है। तकरीबन तकरीबन आप ऐसा मान के चलिए कि टोटल अगर मैं कॉन्वेक्स spherical surface और कॉन्केव spherical surfaces के सभी केसेस को मिला दूं तो टोटल छह केस आपको आपकी बुक में मिलेंगे। एक केस मैंने आपको करवा दिया है, पांच केसेस मुझे उम्मीद है कि इसी पैटर्न पर आप खुद ट्राई कर सकते हैं और आप ऐसा करेंगे भी सही। और आप एक बार फिर से देख लीजिए हमने करना क्या है, सिर्फ आप जो है वो spherical surface एक बार बनाइए, चाहे कनकेव हो चाहे कन्वेक्स हो। ऑब्जेक्ट को रखिए प्रिंसिपल एक्सिस पर और ऑब्जेक्ट आपका पॉइंट ऑब्जेक्ट होना चाहिए। आपने ऑब्जेक्ट बाहर रखना है कि अंदर रखना है वो देख लीजिए। इमेज आपने रियल बनवानी है कि वर्चुअल बनवानी है वो देख लीजिए। वर्चुअल में क्या करना होता है, आपको ऑब्जेक्ट थोड़ा सा पोल के पास रखना होता है, तो इमेज जो है उस केस में कैसी बनती है, वर्चुअल। वो आप देख लीजिएगा, बुक में आपको बड़े आराम से मिल जाएगी, आप समझ भी जाएंगे। तो इस तरीके से कौन सा केस आपसे पूछा जा रहा है, वो आप बड़े आराम से डिस्कस कर सकते हैं। और हर बार आपको यही करना होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ refraction पर ये स्नेल्स लॉ लगाना होगा और स्नेल्स लॉ लगाने के बाद आई और आर को छोटा मान करके कुछ इस तरीके से जो आपके आई और आर की वैल्यूज हैं अल्फा बीटा गामा के टर्म में वो लिखनी होंगी और इसी तरह का मैथमेटिक्स सॉल्व करना होगा। और हर बार आपको जो है इन दोनों पॉइंट्स के बीच के डिस्टेंस को बेहद कम मान करके एम को आप हमेशा पी से रिप्लेस कर देंगे और जो आपका ये अल्फा बीटा गामा है इनके लिए आप theta is equal to L upon R का जो फॉर्मूला है वो लगा करके वैल्यूज यहाँ रखेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल सेम पैटर्न पे सब कुछ रहेगा। और लास्ट में आप ये देखिएगा कि आपकी पांच चीजों यानी कि दो तो रिफ्रैक्टिव इंडेसेस और तीन आपके ये यू वी और आर, इनके बीच में आपको रिलेशन मिलते रहेंगे। तो इस तरीके से आप ये छह के छह जो फॉर्मूले हैं refraction एट spherical surfaces के, ये आप बड़े आराम से कर सकते हैं। हर एक में आप ये देखिएगा बिल्कुल सेम अप्रोच ही फॉलो होगी।